हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो जैसा कि आप जानते हैं कि नया अपडेट आ चुका है और उसके साथ काफ़ी सारी नई चीज़ें आई है। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने इस अपडेट पे काफ़ी सारी चीज़ें बताई थी, क्या क्या आने वाला है। तो आप उस वीडियो को पहले एक बार देख लीजिए और फिर इस वीडियो को कंटिन्यू कीजिए। उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और या फिर आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके भी उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं इस अपडेट में क्या क्या नया आया है। वीडियो को शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए और आनंद उठाइए ऐसे ही मज़ेदार गेमिंग वीडियोस का और देखते रहिए मेरा चैनल पवन 777। हमने पिछले वीडियो में देखा था कि रॉन्ग डोनेशन अब ख़त्म होने वाला है, तो देखते हैं डोनेशन का अब नया क्या सिस्टम रहेगा। तो यहाँ पे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि नया क्या सिस्टम है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप एडिट का बटन दिख रहा है, वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे सारे ट्रूप्स दिखाई देंगे और यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको कौन कौन सा ट्रूप लेना है। तो आपने अगर एक बार उसे सिलेक्ट कर लिया, जैसे कि मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है, तो उसके यहाँ पे नीचे एक बार टिक कर दिया कि मैक्स लेवल ही चाहिए। तो यहाँ पे कंफर्म करने के बाद और यहाँ पे सेंड कर दोगे तो आप देख सकते हो कि आपको जो ट्रूप चाहिए वही यहाँ पे यह दिखेगा और उसके अलावा कोई भी आपको दूसरा ट्रूप दे नहीं सकेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक प्लेयर ने रिक्वेस्ट डाली हुई है, तो हम उस डोनेट पे क्लिक करते हैं। अभी हमारे पास ईडी और लून्स नहीं है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ईडी और बाकी जो ट्रूप्स है उनको ब्लैकआउट कर दिया है और सिर्फ हमारे पास रेज है तो उसको ही लाइटनिंग में दिखाया है। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि Supertroops का जो यहाँ पे Supertroops की यहाँ पे जो बिल्डिंग है इसमें कुछ नए ट्रूप्स दिखाए गए हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो कि अगर आपके पास मैक्स लेवल का ट्रूप होगा तो ही आप उसे सुपर ट्रूप में कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे कि मेरे पास सिर्फ जायंट है मैक्स लेवल का, तो आप देख सकते हो मैं सिर्फ जायंट को ही सुपर ट्रूप में कन्वर्ट कर सकता हूँ। और आप यहाँ पे उसे ट्राई भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपने ट्राई कर दिया तो आपको कोई भी कुछ भी मिलेगा भी नहीं और कुछ देना भी नहीं पड़ेगा, लेकिन आप उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं जायंट, तो ऐसे आप यहाँ पे प्रैक्टिस भी कर सकते हो ऐसे ट्रूप्स की। तो मैं यहाँ पे इसे स्किप कर देता हूँ, तो आप देख लेना बाद में इसको। और इसकी खासियत है कि आप इस ट्रूप्स को डोनेट भी कर सकते हो। अगर आपके पास कोई ट्रूप्स नहीं है तो आप किसी से ले भी सकते हो और अटैक में उसे यूज़ कर सकते हो। तो ये यहाँ पे नया आया है, इसको मैंने पहले अपडेट में कवर नहीं किया है क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन बाद में मिली थी। वीडियो की एंड में हम Supertroops की कुछ झलक देखेंगे, तब तक हम बाकी कुछ अपडेट्स भी देख लेते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे नाइट बेस में आएंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा, नाइट बेस में अटैक करने के बाद ट्रूप्स को ट्रेनिंग करने में जो टाइम लगता था अब वो टाइम नहीं लगेगा, आपके ट्रूप्स बिना टाइम लिए रेडी हो जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा पूरा का पूरा आर्मी कैंप खाली है और यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ अपने ट्रूप्स, तो आप देख सकते हैं कि बिना कुछ टाइम लिए वो अब रेडी हो रहे हैं।
तो ये अब खास बात हो चुकी है इसकी। और यही नहीं कि अब हीरो जो रिजनरेट करने के लिए टाइम लगता था अब वो भी नहीं लगेगा। अब आपका हीरो अगले अटैक के लिए भी रेडी ही रहेगा बिना कुछ टाइम लिए। तो ये कुछ बातें थी जो पिछले अपडेट में कवर नहीं की थी मैंने, क्योंकि ये उस अपडेट के बाद आई थी। और अब हम बिना गोल्ड पास खरीदे भी हीरोज़ की जो स्किन है वो खरीद सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ स्किन्स दी हुई है और यहाँ पे नीचे लिखा है बाय 50,000 जेम्स। अब हम जेम्स के साथ यहाँ पे नई नई स्किन्स खरीद सकते हैं। अभी के लिए सिर्फ एक ही स्किन है क्वीन और किंग की, वार्डन के लिए और रॉयल चैम्प के लिए कोई भी स्किन नहीं है। तो आप देख सकते हैं किंग के लिए भी यहाँ पे एक स्किन है। आने वाले टाइम में ज़रूर क्लैश ऑफ क्लैन और भी कुछ स्किन यहाँ पे लेके आएगा जेम्स के साथ। तो जैसे ही कुछ नई स्किन्स आते हैं तो मैं आपको अपडेट दे दूंगा। तो इसके अलावा आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा जो विलेज बेस है उसका थोड़ा सा लुक चेंज हुआ है। मतलब आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक झरना आया हुआ है 3 o'clock के कॉर्नर के पास, और यहाँ पे आप देख सकते हैं एम्प्टी स्पेस यहाँ पे बनाया है। तो ये एक सवाल है कि आगे क्या नया आने वाला है यहाँ पे, ये एम्प्टी स्पेस यहाँ पे क्यों दिया है उन्होंने? आप मुझे कमेंट में बताइए कि आपको क्या लगता है यहाँ पे क्या नया आएगा। यहाँ पे कुछ भी नया आ सकता है, देखते हैं, मज़ा आएगा। जैसे ही कुछ आता है तो मैं आपको उस पर इन्फॉर्म कर दूंगा। इन सब के अलावा काफ़ी कुछ कॉस्ट में रिडक्शन भी हुआ है जो कि मैंने पिछले अपडेट में कवर किया था, और जो कुछ नई लेवल्स भी आई है वो भी उस अपडेट में मैंने कवर किया था। तो आप उस अपडेट को एक बार देख लीजिएगा तो आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी क्या क्या नया आया है। तो आपको कोई तो आपको हमारे नए Supertroops कैसे लगे गाइस? टाइम के साथ और भी Supertroops आएंगे, फिलहाल 4 ही है जो clash of clans ने अभी दिए हैं। तो आप मुझे कमेंट में बताइए आपको कैसे लगे और आपका सबसे फेवरेट Supertroops अब तक कौन सा है और आपको क्या लगता है कि आगे कौन सा ट्रूप आएगा। तो भाई उम्मीद है कि आप सबको यहाँ पे कुछ नई इन्फॉर्मेशन मिली होगी नए अपडेट पे। तो आप वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर दीजिए, कर दो गाइज, इससे मोटिवेशन मिलता है। आप मुझे दो चीज़ें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि यहाँ पे आपको क्या लगता है क्या नया आने वाला है और आपको सबसे अच्छा इस अपडेट में क्या लगा। प्लीज़ कमेंट करना गाइस, क्योंकि कमेंट और सब्सक्राइब और लाइक्स इन तीनों चीज़ों से मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। तो मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।